Hello everyone, this is Anjali and welcome back to my YouTube channel storyteller Anu. तो धीरे धीरे करके हम लोग चार चैप्टर पढ़ चुके हैं और अब बारी आती है पांचवें चैप्टर की। तो चलिए शुरुआत करते हैं Hausalo ka safar novel का पांचवा चैप्टर, दिल्ली का दरोगा अजीत डोभाल। विंडो वाली सीट ही कराना सर, बादल देखने हैं मुझे। दिल्ली के उस पांच सितारा होटल के कमरे में उस वक्त विकी मल्होत्रा को बादलों के सिवा कुछ नहीं सोच रहा था। पास खड़ा फरीद तनाशा हमेशा की तरह चुप था। इधर चुप रह के चुप कराने का मांगता। दिल्ली आते वक्त विक्की से अपनी चुप्पी का राज साझा किया था उसने। विक्की ने हमेशा की तरह उसकी नहीं सुनी थी। मुंबई की गलियों से निकलकर अंडरवर्ल्ड और सिस्टम की छाती पर एक साथ मूंग दलते छोटा राजन गिरोह की इन दो साफ शूटरों के पास फिलहाल चुप रहने की मुकम्मल वजह थी, और वह वजह थी सामने कुर्सी पर बैठा इंटेलिजेंस का वो रिटायर्ड अधिकारी जो अपने कैरियर के एक और ऑपरेशन को आखिरी टचअप देने जा रहा था। जुलाई 2005, दुबई का ग्रैंड हयात होटल मारूक और जुनैद की शादी के रिसेप्शन के लिए सज रहा था। चमकीले फर्श पर बिछने वाले रेड कारपेट के सेट्स चुने जा रहे थे। महीन कटलरी और फूलों से सजे दस्तरख्वान पर आखिरी पॉलिश हो रही थी। आने वाली कुछ रातों के बाद वहां रंग और शबाब के साथ बेहिसाब शराब छलकने वाली थी। लेकिन कराची के किलेनुमा बंगले के एक कोने में अपनी पसंदीदा माउंट कार्टियर सिगरेट के छल्ले उड़ाते उसके अब्बू के लिए शराब हराम थी। हालांकि मुजरे का ज़बरदस्त शौक पालने वाले उस इंसान को शराब एक नादान शौ ही लगती थी, लेकिन क्योंकि इस्लाम ऐसा कहता था तो वह इस बात से साफ साफ मुकर भी नहीं सकता था। उस वक्त अगर उसे कुछ साफ साफ पता था तो वह यह कि शादी पर दक्षिण पूर्व एशिया के तमाम मुल्कों के इंटेलिजेंस की गिद्ध निगाहें चस्पा थीं। डोंगरी मुंबई से निकली उस शख्स की चश्मेतर आंखों में उस वक्त कोई झांक सकता तो अंडरवर्ल्ड के शिखर से नीचे झांकती निगाहों में वह पा सकता था ढेर सारा खालीपन और सिस्टम से फिर भिड़ने की गुस्ताख सी बेबाकी। तो क्या हुआ कि उस पिता और बेटी के बीच बार बार रह रहकर सिस्टम और रियासत का डर आड़े आ रहा था। तो क्या हुआ, समुद्र और आसमान के बीच किसी शून्य में खोया हुआ वह शख्स अपनी ही बेटी की शादी के जलसे पर अपने चोर दरवाजे का इंतज़ाम कर रहा था। तो क्या हुआ कि डॉन के अमिताभ बच्चन की तरह ही बारह मुल्कों की पुलिस और इंटरपोल के अलावा दिल्ली का एक शातिर और पैना दरोगा उसको अपने चंगुल में लेने के लिए बेचैन था।
दाऊद इब्राहिम कास्कर और उसकी बेटी माहरुख कास्कर के बीच अभी सिस्टम को सेंध मारने में वक्त था। दिल्ली की इंटेलिजेंस विंग के गलियारों में जुलाई 2005 की शुरुआत में ही पाकिस्तान में जुड़े इस नायाब रिश्ते की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई थी। शारजाह में चेतन चौहान की आखिरी गेंद पर छक्का लगाकर हिंदुस्तान की आंखों की किरकिरी बने जावेद मियांदाद से नफरत करने की एक और वजह मुल्क को मिलने वाली थी, और वह वजह थी जावेद मियांदाद की बेटी जुनैद का दाऊद इब्राहिम कास्कर की बेटी से निकाह। एक मुल्क जो क्रिकेट मैच में लगे छक्कों से हार का घाव महीने में भुलाता है, उसके लिए साल उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर अब तक के बम ब्लास्ट में मरे लोगों की चीखें और चीखों के पीछे के मास्टरमाइंड दाऊद की करगुजारियों को भुलाना कितना मुश्किल होगा। ये उस वक्त दिल्ली के रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी कि रॉ की बिल्डिंग में यहाँ से वहाँ टहल रहे उस बासठ साल के अधिकारी के चेहरे पर साफ देखा जा सकता था। इस दफ़ा उसने दाऊद इब्राहिम कास्कर के शिकार की सारी तैयारियां मुकम्मल कर ली थीं। ऑपरेशन दाऊद शुरू हो चुका था। अब यह उसकी महीन प्लानिंग थी या चेहरे पर चमकता आत्मविश्वास, लेकिन रॉ के उन गलियारों में सूट बूट में तैनात उसकी कट्टर विरोधी अधिकारी भी इस दफ़ा मियांदाद की पिच पर दाऊद का विकेट गिरता देख रहे थे। बीते तमाम सालों में भारतीय इंटेलिजेंस के बाद दाऊद इब्राहिम कास्कर को जिंदा या मुर्दा धर दबोचने का इससे अच्छा मौका नहीं आया था। रिश्ते नाते की उलझनों में पाकिस्तान के अपने सेफ हाइट से निकलकर दाऊद को अपनी बेटी के रिसेप्शन में आना ही था, और यही वो वजह थी जहां इंटेलिजेंस ने दाऊद का सफाया करने के लिए अपनी गोटियां फिट करने शुरू कर दी थी। और उस दिन दिल्ली के उस होटल में मुंह में पान मसाले की पीक दबाए उन चार लोगों को इस ऑपरेशन दाऊद के एक एक पहलू से वाकिफ़ कराते इंटेलिजेंस विंग के पूर्व डायरेक्टर की आंखों में हमेशा की तरह कोई शिकन, कोई डर, कोई सेकंड थॉट नहीं था। बिल्ली सी आंखों के सामने खड़े उन दो शार्प शूटरों की आंखों को भेदते उस शख्स को भली भांति पता था कि दुबई की पिच पर दाऊद का विकेट लेने के लिए जिस गुगली का इंतज़ाम चाहिए था वह अकेले भारतीय इंटेलिजेंस सिस्टम के बस की बात ना थी। अपनी कमजोरियों को सबसे पहले पहचान लेना उसकी कार्यशैली की शायद सबसे बड़ी खासियत यही है। लिहाजा अपनी इस कमजोरी को पाटने के लिए बड़े ही शातिराना तरीके से दाऊद के एक वक्त के करीबी और हाल के वर्षों में सबसे बड़े दुश्मन छोटा राजन गैंग के दो शूटरों को इस मुहिम का हिस्सा बनाया गया। दुबई के लोकेशन स्नाइपर के खड़े होने की नियत जगह, गोलियां चलाने के वक्त से लेकर सारी की सारी प्लानिंग कागजी थी। इंटेलिजेंस के उस बंदे के काम करने के तरीकों को देखकर विकी मल्होत्रा और फरीद तनाशा के होश गुम थे। पिछले कुछ दिनों में उन्होंने हिंदुस्तान के अलग अलग ठिकानों पर इस ऑपरेशन से जुड़ी ट्रेनिंग की थी।
उनके हाथों में थमाया जा रहा था एक ऐसे ऑपरेशन का खाका जिसके एक बार सफल हो जाने पर न सिर्फ हिंदुस्तान और पाकिस्तान बल्कि समूचे दक्षिण पूर्व एशिया के राजनीतिक आपराधिक हमलों में भूचाल आ सकता था। लेकिन तब उनके पास ये सब सोचने और पूछने का वक्त नहीं था। वे यहाँ खड़े थे क्योंकि मलेशिया से उनके आका ने उन्हें वहाँ खड़े होने के लिए कहा था और अंडरवर्ल्ड में भाई ने एक बार जो बोला वो बोल दिया और फिर उस काम में किसी शक शुबह की गुंजाइश नहीं रहती है। छोटा राजन के पास दाऊद को दोष खनीशी होते हुए देखने की कोई राजनीतिक या कूटनीतिक वजह नहीं, बल्कि बेहद निजी वजह था। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में दाऊद ने मलेशिया में अपने शूटर भेजकर उसकी जान लेनी चाहिए थी। अंडरवर्ल्ड लकड़बग्घों की वो लड़ाई है जिसमें एक के जिंदा रहने के लिए दूसरे को मार देना बेहद ज़रूरी है और यह बात उस वक्त दिल्ली के उस होटल में बैठे उस इंटेलिजेंट ऑफिसर को साफ पता थी। अंडरवर्ल्ड की आपसी दुश्मनियां अक्सर मुल्कों की कूटनीतिक जीत की सीढ़ी होती हैं। यह बात उससे बेहतर भला कौन जानता होगा। ऑपरेशन दाऊद पहले दो दिनों में अंजाम दिया जाने वाला था और इंटेलिजेंस की टुकड़ी के साथ इन दोनों शूटर्स को दुबई भेजने की सारी तैयारियां की जा चुकी थीं। अचानक कमरे में जोर की आवाज़ हुई। इससे पहले कि उनमें से कोई कुछ समझ पाता, उन पर मुंबई पुलिस स्पेशल सेल के डीसीपी धनंजय कमलाकर और उनकी टीम ने पिस्टल्स तान दी थी। समझने की बात तो दूर, किसी को हिलने का मौका भी नहीं मिला था। सोफे पर धसे उस पूर्व इंटेलिजेंस अधिकारी ने अपनी बुलंद आवाज़ में बीच बचाव करने की कोशिश की, लेकिन मुंबई पुलिस के इस खुर्राट डीसीपी को रेड के दौरान किसी की सुनने की आदत नहीं थी। ढाई मिनट बाद तनाशा और विकी मल्होत्रा मुंबई पुलिस के कब्जे में थे। ऑपरेशन दाऊद शुरू होने से पहले ही खत्म हो चुका था। अपनी कार में वापस लौटते हुए उस इंटेलिजेंस अधिकारी ने चुपचाप खिड़की के पार एक और मौके को हाथ से निकलते देखा और हथेलियों में पान मसाला रगड़ने लगा। अंडरवर्ल्ड के दो शार्प शूटर्स के साथ होटल में अपनी मौजूदगी को लेकर उठे बवाल को ठंडा करने के लिए उसने कहा कि उस वक्त वह अपने घर में टीवी पर फुटबॉल मैच देख रहा था। एक बुरे सपने की तरह एक ऑपरेशन खत्म हो गया था, लेकिन उन्नीस सौ उनहत्तर बैच केरल काडर के उस आईपीएस ऑफिसर के लिए ना तो ये पहला ऑपरेशन था और ना ही पहली असफलता। उसका 36 साल का कैरियर ऐसे ही अविश्वसनीय, अकल्पनीय और अद्भुत इंटेलिजेंस ऑपरेशन से भरा पड़ा था। देश की सरहद और आंतरिक सुरक्षा की निगहबानी करते हुए इस सुपर कॉप ने अपने रास्ते में आई ऐसी अनेक उलझनों को चुटकियों में सुलझाया है। इस बेबाक, बेखौफ और शातिर इंटेलिजेंस ऑफिसर को यह देश डोभाल, अजीत डोभाल के नाम से जानता है। ब्लूमबर्ग की 2016 की रिपोर्ट की माने तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बाद अजीत डोभाल इस देश के सबसे ताकतवर व्यक्ति हैं।
अन्य विभागों में उनके सहकर्मियों को उनसे रश्क है, पर प्रधानमंत्री के दरवाजे और कान भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार समिति के अध्यक्ष के लिए हमेशा खुले हुए हैं। कहना अतिशयोक्ति नहीं है कि एनएसए का यह सर्वे सर्वा भारतीय सुरक्षा तंत्र और राजनीतिक महकमों के बीच देश का इकलौता बुलंद सेतु है, जिसके अंदर आईबी, रॉ जैसे तमाम खुफिया विभाग कार्यरत हैं। कैबिनेट सचिवालय की एक पूर्व सदस्य की माने तो डोभाल अपने ऑपरेशन के दौरान इन खुफिया विभागों से परे जाकर अपने तरीके से अपने लोगों की मदद में ऑपरेशन को अंजाम देना भी बखूबी जानते हैं। सोशल मीडिया और नॉर्थ साउथ ब्लॉक में तैरते कंटेंट की माने तो डोभाल अक्सर अपने तरीकों में सफल भी रहे हैं। मीडिया के गलियारों में उनसे पहले भारत के किसी भी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की ऐसी सुपरस्टार जेम्स बॉन्ड शरीकी छवि नहीं रही है। भारतीय नौकरशाही की भीतरी खानों से छनकर आती खबरों की माने तो आज की तारीख में नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक के गलियारों में डोभाल से ज़्यादा प्रभावशाली कोई दूसरा अधिकारी नहीं है। डोभाल के जीवन के शुरुआती वर्षों के बारे में छिटपुट जानकारियां हैं। उत्तराखंड की पहाड़ियों में बसे एक छोटे से गांव घीरी से सन 1945 में जन्मे अजीत डोभाल के पिता भारतीय सेना में अधिकारी थे। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता एच एन बहुगुणा रिश्ते में इनके मामा लगते थे। शुरुआती पढ़ाई लिखाई अजमेर के मिलिट्री स्कूल में हुई, जिसके बाद इन्होंने अर्थशास्त्र में आगरा यूनिवर्सिटी से स्नातक की डिग्री हासिल की। 1968 में भारतीय पुलिस सेवा से जुड़ने के बाद केरल काडर मिला और कोट्टायम में अल्प समय के लिए ट्रेनिंग के बाद इन्होंने थलेश्वरी जिले में अतिरिक्त आरक्षी अधीक्षक के तौर पर अपने करियर की शुरुआत की। सन 1971 के अंत और बहत्तर की शुरुआत में थलेश्वरी नाम का यह शांत और खूबसूरत शहर धार्मिक उन्माद की चपेट में आ गया था तथा अलेक्जेंडर जैकब, जो केरल पुलिस के पूर्व डायरेक्टर जनरल रह चुके थे, ने दंगों से जुड़ी अपनी रिपोर्ट पेश करते हुए इन्हें नियंत्रित करने में डोभाल की भूरी भूरी प्रशंसा की है। 1972 में आईबी में ट्रांसफ़र के बाद से लेकर 2005 में अपनी सेना निवृत्ति तक डोभाल आज़ाद भारत की कई बेहद महत्वपूर्ण और सफल खुफिया ऑपरेशंस का हिस्सा रह चुके हैं। मिजोरम डिनर डिप्लोमेसी। 1977 की सर्दियों में मिजोरम का ऐजवाल शहर और उसके पास का इलाका मिजो नेशनल फ्रंट के आतंक से तप रहा था। ऐसे में सब्सिडियरी इंटेलिजेंस ब्यूरो के मुखिया के तौर पर एंट्री होती है अजीत डोभाल की। उनके आईपीएस बैचमेट और आईबी के पूर्व स्पेशल डायरेक्टर के एम सिंह की माने तो इस पोस्ट पर आने के लिए डोभाल ने स्वयं ही अपनी मुखालियत की थी और उनकी करियर के शुरुआती दिनों का सबसे साहसिक कदम था एक ऐसी कूटनीतिक रणनीति जिसके विफल हो जाने पर भारत की मुट्ठी से मिजोरम जैसे महत्वपूर्ण हिस्से के निकल जाने का खतरा था।
सन उन्नीस की सर्दियों में मिजोरम की पहाड़ियों, तत्कालीन असम से शुरू हुआ था मिजो नेशनल फ्रंट, जिसका नेतृत्व भारतीय सेना के पूर्व हवलदार लाल डेंगा कर रहे थे। इस अलगाववादी विद्रोह का मुंह तोड़ जवाब देने में भारत सरकार ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। एयरफोर्स की विमानों से बम गिराए जा रहे थे। ऐजवाल तबाह होने की कगार पर था, लेकिन जैसा कि अमूमन सभी अलगाववादी संघर्षों में देखने को मिलता है, सरकार की दमनकारी नीतियों ने इस विद्रोह को और भड़का दिया था। मीजो नेशनल फ्रंट का संघर्ष अब शहरी इलाकों से निकलकर सुदूर पहाड़ी इलाकों में गुरिल्ला संघर्ष का रूप ले चुका था। इसी दौर में डोभाल मिजोरम आते हैं। इस अलगाववादी संघर्ष के अस्थि पंजर ढीले करने के लिए डोभाल ने यह रण क्षेत्र स्वयं चुना था। डोभाल की मिजोरम पहुंचने के चंद महीने बाद ही ज़मीनी हालत बदलने लगे थे। मिजो नेशनल फ्रंट के संगठन और नेतृत्व में दरारें उभरती हुई दिखाई दे रही थी और उभरती हुई दरारों के बीच से कूटनीतिक सफलता खींचकर निकाल लेने में डोभाल का कोई सानी नहीं था। बदलते कूटनीतिक परिवेश, 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान की हार और बांग्लादेश की गठन के चलते मिजोरम में तैनात अलगाववादी ताकतों की सक्रियता में काफ़ी कमी आई थी। मिजो नेशनल फ्रंट आर्थिक और रणनीतिक स्तर पर भी दिन ब दिन कमज़ोर होता जा रहा था और ये हालत डोभाल जैसे सातिर रणनीतिकार के लिए एकदम मुफीद थे। प्रसिद्ध पत्रकार सैकत दत्ता मिजो नेशनल फ्रंट के मुखिया लाल डेंगा और एक अनाम पत्रकार के बीच हुए साक्षात्कार का हवाला देते हुए कहते हैं कि बकौल लाल डेंगा, डोभाल के मिजोरम आने से पहले हमारे गुट में सात मिलिट्री कमांडर्स थे। जब डोभाल गए, वे अपने साथ साथ हमारे छह कमांडर्स भी अपने खेमे में लेते गए। डोभाल के इस नरम कूटनीतिक दाव की सफलता उनकी कार्यशैली की तरह ही अटपटी और चटपटी थी। अटपटी इसलिए कि दूर दिल्ली में बैठे राजनयिकों ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि वहां से 2000 मील दूर उनका एक सिपह सालार इस गंभीर गुत्थी को सुलझाने के लिए अपनी पत्नी से सुअर का चटपटा मांस पकवा रहा होगा। जी हाँ, अक्सर गोलियों और भाषणों से जो गुत्थी नहीं सुलझती उसे डाइनिंग टेबल पर परोसा गया लजीज खाना चुटकियों में सुलझा देता है। मिजोरम पहुंचने के अगले छः महीनों तक श्रीमती डोभाल अपने पति से खासा खफा रही थी। उनके पास खफा रहने की मुकम्मल वजह थी। उस शाकाहारी महिला ने उन छः महीनों में अपने घर पर आने वाले उन हथियारबंद मेहमानों के लिए शुअर का मांस अपने हाथों से पकाया था। वे हथियारमंद लोग लाल डेंगा और उनके साथी थे, जो आने वाले कुछ महीनों में अपनी उंगलियां चाटते हुए श्रीमती डोभाल की डाइनिंग रूम में घंटों उनके पति के साथ बहस में मशगूल रहने वाले थे।
लेकिन इस डिनर कूटनीति की भूमिका रक्त रंजित पन्नों पर लिखी गई थी। उन्नीस सौ बहत्तर में इंदिरा गांधी की तत्कालीन सरकार द्वारा मिजोरम को संघीय प्रांत का दर्जा दिए जाने के बाद से मिजोरम के हालात बद से बदतर होते जा रहे थे। अगले तीन सालों में हिंसक घटनाएं अपने चरम पर थीं और इन्हीं के बीच सन 1975 में वहां के तत्कालीन इंस्पेक्टर जनरल की हत्या हो गई। उनके बदले दिल्ली से भेजे गए थे retired army brigadier G S Randhawa, जिन्होंने मिजो अलगाववादियों को उन्हीं की हिंसक भाषा में जवाब देने की ठान ली थी। स्पष्ट कार्यशैली और शत्रु को घर में घुसकर मारने के लिए नई दिल्ली से हरी झंडी मिलने के बाद उन्होंने अगले कुछ महीनों में मिजो अलगाववादी संगठनों की रीढ़ तोड़ दी। 1975 की सर्दियों तक मिजो नेशनल फ्रंट एक घायल, डरा हुआ और असंगठित समूह हो चुका था। इन सब के बीच अभी भी टूटी हुई राजनीतिक कड़ियों को जोड़ने का काम बचा हुआ था और इसकी जिम्मेदारी अपने कंधों पर अजीत डोभाल ने ली। डोभाल ने लाल डेंगा और उनके साथियों के साथ अंडरग्राउंड मीटिंग्स के दौरान 1976 में होने वाले मिजोरम शांति समझौते की नींव रख दी। पता नहीं इसके पीछे अजीत डोभाल का वाक चातुर्य था या श्रीमती डोभाल के हाथों के खाने की लज्जत, पर 10 साल बाद राजीव गांधी के प्रधानमंत्रित्व काल में कलकत्ता में होने वाले मिजो शांति सम्मेलन के दौरान इन बातों को याद रखने का वक्त भी किसी के पास नहीं था, शायद स्वयं डोभाल के पास भी नहीं। लाल डेंगा के साथ शराब और कबाब की दोस्ती के बीच बहुत कुछ ऐसा घट रहा था जिसे कूटनीति और रक्षा मामलों की गूढ़ और गंभीर दुनिया में कोई खास इज्जत नहीं मिलती है। लेकिन बकौल एक पूर्व भारतीय कूटनीतिक अधिकारी, मिजोरम के वर्तमान स्वरूप और भारत का एक अभिन्न अंग होने के पीछे डोभाल और लाल डेंगा की इस डिनर पार्टियों का महत्वपूर्ण योगदान रहा था। और इस तरह इस अनुभवी आईपीएस अधिकारी ने कल्पनातीत कूटनीतिक कौशल का परिचय देते हुए उत्तर पूर्व के इस महत्वपूर्ण राज्य को भारत की सीमा में महफूज रख लिया था। किस्साए पाकिस्तान। 1980 के दशक के शुरुआती सालों की वह कोई उगती हुई लाहौरी शाम थी जब एक जब एक मस्जिद की दीवार से सटकर वह तेज कदमों से चला जा रहा था। चेहरे पर उगी दाढ़ी, माथे की वो टोपी और बदन पर पड़ा वो चुस्त कुर्ता, सब कुछ मानो उस शख्स की एक सच को ढकने के लिए हो। माथे पर चुहचुहाई हुई पसीने की बूंदों को पोंछता इंटेलिजेंस का वह अधिकारी कोई और नहीं अजीत डोभाल ही था, जो पाकिस्तान उच्चायोग और खुफिया एजेंसियों की नाक के नीचे सरहद पार कर खुफिया हलकों में उधम मचाने आया था। लेकिन फिलवक्त लाहौर की उस मस्जिद के किनारे तेज कदमों से लगभग भागते हुए डोभाल के पीछे पीछे चला आ रहा वह इंसान उसकी परेशानी का सबसे बड़ा सबक था। भाईजान, आप हिंदू हो ना? उजली लंबी दाढ़ी वाले उस इंसान का इतना कहना था और डोभाल का गला उनके हलक तक होने को आया था। शायद उनका महीनों का करीने से बुना कवर आज तार तार होने वाला था।
आपको कुछ गलत फहमी हो गई है। इससे पहले कि डोभाल के गले से दबी दबी ये सफाई निकलती, मुस्कुराते हुए उस व्यक्ति ने उन्हें अपने पीछे आने का इशारा किया था। इसके बाद लाहौर की उन तंग गलियों के एक कोने से दूसरे मोड़ तक का तकरीबन पंद्रह मिनट का वो सफ़र डोभाल की ज़िंदगी के शायद सबसे कठिन पंद्रह मिनट थे। थोड़ी ही देर में डोभाल एक गुफानुमा छोटे से कमरे में उस उजली दाढ़ी वाले के सामने अपने हिंदू ना होने की दलीलें पेश कर रहे थे। आपके कान में वो जो छोटा सा कुंडल है ना, वो दुनिया का कोई मुसलमान नहीं पहनता। उसकी इस एक दलील के सामने भारत का यह जहीन खुफिया अधिकारी निशब्द था। दलीलों के शोर के पार अब उस कमरे में बस मौन पसरा हुआ था। इधर इधर देखिए, उस उजली दाढ़ी वाली मौलाना ने कहा। एक छोटी सी अलमारी में पड़ी भगवान शिव और माँ दुर्गा की मूर्तियों को देखकर डोभाल की फटी आंखों के रास्ते सुकून दाखिल हुआ। इस मोहल्ले के लिए मैं उलेमा हूँ, लेकिन ये मेरे भगवान हैं। इन लोगों ने मेरे पूरे परिवार को ख़त्म कर दिया, तो मजबूरी में ये दाढ़ी रखनी पड़ी। लेकिन भगवान कसम, आप बड़ा नेक काम कर रहे हैं, हमें आप जैसे लोगों की बहुत ज़रूरत है। उस शख्स के चंद लफ्ज़ों में पाकिस्तानी हिंदुओं के प्रति पाकिस्तान के कट्टरपंथी उलेमा संगठनों की दशकों की क्रूरता समाहित थी। यह बात डोभाल के भीतर कुछ इस कदर घर कर गई कि वर्षों बाद भी सन 2014 में पुणे के एक कार्यक्रम में पाकिस्तान के अंडरकवर एजेंट के तौर पर बिताए गए दिनों को लेकर एक 21 वर्षीय युवा द्वारा किए गए सवाल के जवाब में वे इस किस्से का जिक्र करना नहीं भूले। कॉट डोभाल बोल्ड KPS Gill. अस्सी और नब्बे का दशक पंजाब के लहलहाते खेतों और बलखाती लहरों के कटे सिर और बहता खून लेकर आया था। बब्बर खालसा जैसे खालिस्तान समर्थक कट्टरपंथी संगठन को पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई की तरफ से लगातार सैन्य और आर्थिक मदद मिल रही थी। पंजाब कांग्रेस ने 80 के दशक की शुरुआत में हुई खींचतान और तत्कालीन केंद्र सरकार, जो कि इंदिरा गांधी की सरकार थी, कि हिचकोले खाती पंजाब नीति की वजह से भिंडरावाले और अन्य कट्टरपंथी ताकतों को प्रश्रय मिला था। बहुत देर बाद, बहुत संकट में जाने के बाद इंदिरा गांधी ने स्वर्ण मंदिर को आतंकियों से मुक्त कराने के लिए ऑपरेशन ब्लू स्टार को हरी झंडी दी, जिसके बाद भारतीय सेना सिखों के सबसे पावन स्थल में दाखिल हुई। इसका खामियाजा देश और इंदिरा जी दोनों को ही भुगतना पड़ा था। इसके बाद के सिख विरोधी दंगों और पंजाब के सिख समुदाय के बीच बढ़ रहे असंतोष की आग में पूरा पंजाब आने वाले एक दशक तक चलने वाला था। यह वही दौर था जब डोभाल द सुपर कॉप एक बार फिर से अपनी रणनीतिक कौशल का परचम लहराने के लिए 1980 के दशक के अंतिम वर्षों में पंजाब की धरती पर कदम रख चुके थे।
तीन मई 1988 की तारीख थी। पंजाब पुलिस के धाकड़ और पंजाब में खालिस्तानी आतंकवाद को खत्म करने वाले जुझारू आईपीएस केपीएस गिल के निर्देशन में भारतीय सेना और पंजाब पुलिस के करीब 50 स्नाइपर्स, 200 गनर्स खालिस्तानी अलगाववादी ताकतों की आखिरी बार दो दो हाथ करने के लिए एक बार फिर से स्वर्ण मंदिर के चारों तरफ से घेर चुके थे। पिछले दो दिनों से मंदिर के भीतर छुपे आतंकवादियों ने रह रहकर गोलियां बरसाई थीं और इस बार गिल ने उनकी एक एक गोली का हिसाब देने का पूरा मन बना लिया था। पंजाब में खालिस्तानी आतंकवाद के खात्मे के लिए युद्ध स्तर पर किए जा रहे इस आखिरी बड़े ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन ब्लैक थंडर। वही स्वर्ण मंदिर की रेडियस से कुछ बाहर देश भर से आए स्वतंत्र और सांगठनिक पत्रकारों का हुजूम इस ऑपरेशन को कवर करने के लिए जमा हुआ था। ऑपरेशन ब्लू स्टार के वक्त स्वतंत्र पत्रकारों को नहीं बुलाए जाने के कारण सरकार की भर्त्सना हुई थी। लिहाजा इस दफ़ा केपीएस गिल ने मीडिया को यह ऑपरेशन कवर करने की खुली छूट दे रखी थी। मीडिया को मिली इस खुली छूट की वजह से ऑपरेशन ब्लैक थंडर के बीच से डोभाल के एक और करीब करीब मिथकीय और आश्चर्यजनक कारनामे का पता चलता है, जो एक सुपर इंटेलिजेंस अधिकारी के रूप में उसकी ख्याति में चार चांद लगाने वाला था। 1988 के दौरान स्वर्ण मंदिर के आसपास रहने वाले लोगों ने एक रिक्शे वाले को बार बार स्वर्ण मंदिर के अंदर बाहर आते हुए देखा था। इस रिक्शे वाले ने भीतर जमे आईएसआई और खालिस्तानी आतंकवादियों को इस बात का भरोसा दिला दिया था कि वह एक आईएसआई ऑपरेटिव है, जिसको पाकिस्तान से उसके आकाओं ने यहाँ स्वर्ण मंदिर में अपने मुजाहिद भाइयों की मदद के लिए भेजा है। ऑपरेशन ब्लैक थंडर के दो दिन पहले भी यह रिक्शा वाला स्वर्ण मंदिर के अंदर घुसा था और इस बार उसने भीतर से आतंकियों की सटीक पोजीशन और असलहों के बारे में सटीक जानकारी बाहर सैन्य अधिकारियों को दी थी। इस रिक्शे वाले जेम्स बॉन्ड का नाम था अजीत डोभाल। स्वर्ण मंदिर पर हमले के आखिरी कुछ घंटों के दौरान केरल काडर का यह जाबाज युवा आईपीएस अधिकारी हमिंदर साहब के अंदर मुस्तैद होकर सुरक्षा अधिकारियों को आतंकियों की आखिरी सफाई के लिए ज़रूरी जानकारियां मुहैया करवा रहा था। डोभाल के इस अप्रतिम शौर्यपूर्ण कारनामे के लिए भारत के राष्ट्रपति ने कालांतर में उन्हें कीर्ति चक्र से सम्मानित किया। डोभाल के इस अविश्वसनीय कारनामे का इकलौता बयान एनएसजी के सेवानिवृत्त कमांडर करण खरब की तरफ से मिलता है, जो उस दिन हमिंदर साहब की घेराबंदी करने वाली एक टुकड़ी का नेतृत्व कर रहे थे।
जून 2014 में डोभाल के एनएसए बनने के बाद लिखे अपने लेख में वे लिखते हैं, जब अजीत डोभाल वहां पहुंचे तो हम में से ज़्यादातर लोग उन्हें जानते नहीं थे। कुछ चुनिंदा लोगों को ही उनके इस पूरे ऑपरेशन में शामिल होने की जानकारी थी। उन्होंने हमें मंदिर के अंदर चल रहे घटनाक्रम की सीधी खबर दी और अपनी सुरक्षा की परवाह किए बगैर चलती गोलियों के बीच पूरे ऑपरेशन के दौरान अंदर से बाहर आते जाते रहे। हम इस बात को बहुत देर से जान पाए कि उन्होंने आईएसआई एजेंट का वेश धरा हुआ था। ऑपरेशन ब्लैक थंडर सेना और पुलिस का एक साझा प्रयास था। बिना खुफिया कूटनीतिक गठजोड़ के पंजाब में खालिस्तानी आतंकवाद का खात्मा करना नामुमकिन था तथा पंजाब पुलिस के मुखिया गिल और इस कद्दावर खुफिया अधिकारी के बीच उस दौरान बनी जुगलबंदी का कुछ ऐसा असर हुआ था कि उन्नीस सौ नवासी नब्बे के दौर में पंजाब में पुलिस की गोली से मरने या फिर सलाखों के पीछे जाने वाले हर आतंकवादी के ब्यौरे में सिर्फ यही लिखा हुआ था, caught Doval bolt Gill. Kashmir कूका पैरी जीरो डाउट पॉलिसी। 1990 के दशक में डोभाल की कर्मभूमि बनी कश्मीर की धरती, जो पिछले कई दशकों से विवाद का केंद्र बनी हुई थी। हजारों युवा कश्मीरी डल झील पर तैरते शिकारों, केसर सेब के बगीचे और झेलम की संदली फिजाओं को छोड़कर लाइन ऑफ कंट्रोल के पार पाकिस्तान में चल रहे आतंकवादी शिविरों में जिहाद के अर्धसत्य और मौत के यथार्थ से रूबरू हो रहे थे। सरहद के आर पार अगर गोलियों के अलावा कोई आ रहा था तो वे थे नए मुजाहिदीन। सीमा पार से बढ़ते इस पाकिस्तान पोषित आतंकवाद को रोकना दिनों दिन भारत सरकार के लिए मुश्किल होता जा रहा था और ऐसे में एक बार फिर इस काम के लिए डोभाल को कश्मीर भेजा गया। डोभाल ने अंतर्राष्ट्रीय मीडिया के सामने पाकिस्तान सरकार द्वारा पोषित इस आतंकवाद की कलई खोल कर रख दी। उन्नीस सौ पंचानवे में कश्मीर घाटी में पश्चिमी देशों के छह सैलानियों के आतंकवादियों द्वारा अपहरण के बाद डोभाल और रा ने इस मुद्दे को भुनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। भारतीय सैन्य बल और खुफिया एजेंसियों ने उन सैलानियों की सटीक लोकेशन पता चलने के बाद भी उस मुद्दे को 11 हफ्तों तक भुनाया। तब तक कश्मीर मुद्दे पर पारंपरिक रुख इख्तियार करने वाले पश्चिमी देशों को इस मामले में पाकिस्तान की सीधी संलिप्तता के बारे में पता चल गया था। करीब 11 हफ्तों के बाद जब अल फरान नामक आतंकी गुट ने भारतीय सैन्य और खुफिया एजेंसी के बढ़ते दबाव के बीच उन्हें छोड़ा, तब तक उनमें से एक सैलानी भाग चुका था, एक अपाहिज अवस्था में था और बाकी चार हमेशा हमेशा के लिए लापता हो चुके थे। पश्चिमी देशों और पाकिस्तान को एक साथ बेहद करारा जवाब दिया जा रहा था। कश्मीर घाटी में अंतर्राष्ट्रीय कूटनीतिक जीत की इस बिसात का एक एक मोहरा डोभाल ने अपने निर्देशन में बिछाया था और यहाँ से कश्मीर में भारतीय खुफिया एजेंसी को जीरो डाउट पॉलिसी की शुरुआत हुई।
यहाँ उन्होंने दुश्मनों को उन्हीं की भाषा में, उन्हीं की माद में घुसकर मारना शुरू कर दिया था। डोभाल की कार्यशैली हमेशा से किसी भी तरह के संशय से कोसों दूर थी। पलक झपकते अकल्पनीय तिकड़मों को सोच लेना और फिर बिना ज़्यादा बहस किए उन्हें कर डालना उनका सिग्नेचर स्ट्रोक है। इसी के तहत डोभाल ने घाटी के एक पूर्व लोक गायक कूका पैरी को आतंकवादी सरगना से इख्वान उल मुसलमीन नामक एंटी टेररिस्ट ग्रुप का मुखिया बनाने में सफलता हासिल की थी। कूका पैरी ने कालांतर में घाटी में राष्ट्रीय राइफल को कई महत्वपूर्ण जानकारियां दी थी, जिनके चलते सैन्य बलों को कई बड़ी सफलताएं मिली थी। दुश्मन को दोस्त बनाकर उसकी घर वापसी करवा लेने का हुनर डोभाल में कूट कूट कर भरा हुआ था और तमाम मौक़ों पर उन्होंने इसका इस्तेमाल किया। डोभाल के काम करने के तरीके से कुछ लोग असहमत हो सकते हैं, पर सनद रहे कि बड़े बड़े मुल्कों की लड़ाई में प्योदों का नहीं वज़ीर का अंजाम देखा जाता है। और सच यह है कि डोभाल ने अपने वज़ीर आज़म का भरोसा जीतने में कोई असर नहीं छोड़ी थी। कूका पैरी की घर वापसी सिर्फ सैन्य की ही नहीं बल्कि एक राजनीतिक जीत भी थी, जिसकी वजह से केंद्र छः साल बाद सन उन्नीस सौ छियानवे में जम्मू और कश्मीर में पहली बार चुनाव करवा पाने में सफल रहा था। छः साल के राष्ट्रपति शासन के बाद घाटी में अब्दुल्ला सरकार का बनना एक बड़ी सियासी जीत थी, जो आने वाले समय में घाटी में होने वाले आतंकी घटनाओं पर लंबे समय के लिए विराम लगाने वाली थी। इन सबके पीछे जिस व्यक्ति का हाथ था वह थे डोभाल। अतिशय साहसी, अकल्पनीय और बेजोड़ कूटनीतिक सफलताओं से सजे अजीत डोभाल के कैरियर में कुछ ऐसे भी मुकाम आए हैं जहां उनकी कूटनीतिक चतुराई के बावजूद उन्हें परिस्थितियों के आगे घुटने टेकने पड़े। उन्नीस सौ निन्यानवे के क्रिसमस की पूर्व संध्या पर इंडियन एयरलाइंस की फ्लाइट आई सी आठ सौ चौदह, जो काठमांडू से दिल्ली आ रही थी, को हाईजैक कर अमृतसर, लाहौर, दुबई के रास्ते आतंकवादियों ने कंधार में उतारा। आनन फानन में दिल्ली में श्री अटल बिहारी वाजपेयी के निर्देशन में उच्चाधिकारियों की एक टीम गठित की गई, जिसमें विदेश मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारी विवेक काटजू के साथ साथ अजीत डोभाल भी थे। 27 दिसंबर को आतंकियों से बातचीत के लिए विदेश मंत्रालय की यह टीम कंधार पहुंची। आतंकियों की शुरुआती मांग भारत की विभिन्न जेलों में बंद करीब 36 आतंकियों की रिहाई और 200 मिलियन यूएस डॉलर की थी। अपहरणकर्ता एक कश्मीरी अलगाववादी की दफन लाश भी मांग रहे थे। तालिबान, जो कहने को तो इस पूरे मामले में तटस्थ भूमिका निभा रहा था, ने बीच में आते हुए पैसे और दफन लाश की मांगों को गैर इस्लामिक बताते हुए अपनी भूमिका अदा की। लेकिन डोभाल अभी भी आतंकियों की किसी भी मांग को पूरा करने से पहले औरतों और बच्चों को छोड़ने की अपनी मांग पर अडिग थे।
मैं भारत के सभी हाईजैक मिशन का हिस्सा रहा हूँ और मेरी मंशा हमेशा इन मांगों के पीछे आतंकियों की मानसिकता जानने की होती है। कंधार हमले में आतंकियों ने 36 घंटे तक मेरी इन मांगों पर अपनी कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी थी और हमें उनका प्लान ऑफ एक्शन समझने में बड़ी मुश्किल आ रही थी। डोभाल ने बाद में दिए अपने साक्षात्कार में अपनी बात स्पष्ट की। तीन दिनों की तनातनी और तालिबान द्वारा आतंकियों को फर्जी अल्टीमेटम दिए जाने के बाद उन्होंने सबसे पहले जेल में बंद 36 आतंकियों को रिहा करने की मांग रखी और अंततः तीन आतंकियों की रिहाई के बदले विमान के यात्रियों को छोड़ने का प्रस्ताव रखा। लिस्ट के तहत छोड़े गए आतंकियों में से मौलाना मसूद अजहर आने वाले सालों में भारतीय सुरक्षा एजेंसियों के लिए सिरदर्द साबित होने वाला था। अंततः जैश ए मोहम्मद के इस सरगना को लेकर तत्कालीन विदेश मंत्री जसवंत सिंह कंधार पहुंचे और बदले में यात्रियों की रिहाई हुई। भारतीय खुफिया एजेंसी और राजनीतिक हमलों के लिए यह पूरा का पूरा एक एपिसोड एक बहुत गहरे झटके जैसा था। तत्कालीन विपक्ष ने सत्तारूढ़ पार्टी पर आतंकियों के सामने घुटने टेक देने का लांछन लगाया और बकौल अजीत डोभाल, कंधार हाईजैक उनके कैरियर के चुनिंदा नेशनल इंटेलिजेंस फेलियर में से एक था। इसके बावजूद डोभाल मीडिया के सामने बारंबार इस पूरे ऑपरेशन का जिक्र करते रहे, जहां उन्होंने कहा कि अगर इस पूरे कांड में आईएसआई की संलिप्तता नहीं होती तो शायद उन हाईजैकर्स का अंत किसी और तरीके से होता। भारत में काले धन के विरोध में हुआ प्रदर्शन हो या फिर भ्रष्टाचार के मुद्दे पर मुखर विरोध, सेनानिवृत्ति के बाद डोभाल इन सारे मुद्दों पर अपनी बेबाक राय रखते रहे हैं। देश हित के मुद्दों पर बेबाक राय के कारण डोभाल की छवि एक हार्ड लाइनर की है, जो नेशन फर्स्ट में भरोसा रखते हैं। फिर चाहे वह बांग्लादेश शरणार्थियों का मसला हो या फिर रोहिंग्या मामला, आंतरिक सुरक्षा के मसलों पर डोभाल को अंतर्राष्ट्रीय दबाव स्वीकार नहीं है। आप उनसे सहमत हो या असहमत, अजीत डोभाल भारतीय सुरक्षा और खुफिया विभागों में आने वाले कई सालों तक अपनी चपलता के लिए जाने जाते रहेंगे। उनकी सफलताओं का सेहरा उनके जाने के बाद भी उनकी शख्सियत से बंधा रहेगा, जो आने वाली कई पीढ़ियों के लिए मिसाल होगा। लव हिम और हेट हिम, अजीत डोभाल एक कद्दावर अधिकारी के रूप में हमेशा याद किए जाते रहेंगे। और इसी के साथ ये चैप्टर समाप्त होता है। ये audiobook आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और इसके आने वाले चैप्टर्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और यूं ही पढ़ते रहिए। Tata, bye bye.